लाइव। हेलो साथियों, नमस्कार। उम्मीद है कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे, मस्त होंगे। सभी लोगों का वेलकम है, सभी लोगों का स्वागत है exam drishti में। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो भी नए साथी लोग हैं। और आप लोग थंबनेल देख रहे होंगे दूसरा, एक्चुअली अभी बबलू सर की तबीयत खराब है, इसके चाल चलते उनकी क्लास नहीं हो पाई। शुरू करते हैं क्लास को जल्दी से फटाफट। आ, जैसे आपको पता चल रहा है कि सभी लोगों की लगभग तबीयत खराब चल रही है हमारे यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं। हम बात करेंगे President के बारे में। आज हमारा जो टॉपिक होने वाला है President है, President से संबंधित सारी बातें करेंगे। देखते हैं क्या क्या कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। वर्तमान में हमारी President हैं Droupadi Murmu जी, और कौन से नंबर की President है ये भी अक्सर सवाल पूछ लिया जाता है सीधा सीधा, तो हमें याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट। पंद्रहवें नंबर की ये हमारी President है। कौन से नंबर की? पंद्रहवें नंबर की। पहला सवाल तो यही सीधा सीधा बन जाता है, ठीक है। हम इस पूरे टॉपिक को डिस्कस करेंगे विस्तार से। एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर लीजिए क्लास को। आप लोग के कमेंट देखने के लिए जो है ये टैब खोल लिया गया है। आ जा भाई, खुल जा सिम सिम, कहाँ गया, एक सेकंड बस। चलिए सर, एक बार शेयर कर लो यार जल्दी जल्दी। और नए स्टूडेंट कौन है एक बार कमेंट करके नाम बता दो फटाफट, बोलो मैं नया हूँ। कौन नया है कौन पुराना है देखने की ज़रूरत ही है। चलो ग्रेट, चलो मेरी आवाज़ सभी लोगों को आ रही है, एक बार कमेंट करके जल्दी से बता देंगे फटाफट और सेशन को शेयर कर देंगे, ठीक है। चलिए जय हिंद सभी लोगों के लिए, जय हिंद जय भारत। आ, क्लास को शुरू करते हैं, ठीक है। सो हम बात कर रहे हैं President पद के बारे में, हम सब कुछ जानेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे पहले राष्ट्रपति के बारे में हमारे संविधान में क्या बात की गई है, है ना। राष्ट्रपति के बारे में हमारे संविधान में क्या बात की गई, इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले हम एक बात करेंगे हम अपने संविधान की प्रस्तावना की। हम अपने संविधान की प्रस्तावना की बात करेंगे। हमारे संविधान की प्रस्तावना को जब हम पढ़ते हैं, जब संविधान की प्रस्तावना को पढ़ते हैं तो उसमें एक शब्द लिखा है। जब हम संविधान की प्रस्तावना या जिसे हम लोग उद्देशिका भी कहते हैं, जब उसको हम पढ़ते हैं तो एक शब्द लिखा है वहां पे, शब्द है रिपब्लिक। <clears throat> हमारा देश कैसा होना चाहिए? रिपब्लिक।
कल रिपब्लिक डे भी है, ठीक है। तो हमारा देश कैसा है? रिपब्लिक कंट्री है, रिपब्लिक स्टेट है। जब रिपब्लिक की बात होती है तो इसका मतलब यह होता है कि हमारे देश के मुखिया को चुना हुआ होना चाहिए। जब भी आपसे बात बोली जाए <clears throat> कि what is the meaning of republic, this means that the head of state should be elected. Head of the state हमारा कैसा होना चाहिए? इलेक्टेड होना चाहिए। ये मतलब निकलता है हमारे रिपब्लिक शब्द से। ग्रेट। रिपब्लिक शब्द से क्या मतलब निकलता है कि हमारा हेड ऑफ द स्टेट कैसा होना चाहिए? निर्वाचित होना चाहिए। अब यहां पे मैं दो शब्द लिखूंगा। एक शब्द है डीज्योर। जब हम हेड ऑफ द स्टेट की बात करेंगे, यानी राज्य के प्रमुख की बात करेंगे, राज्य के प्रमुख की बात करेंगे या राज्य के मुखिया, या राज्य का तात्पर्य यहां पे क्या देश से है, ठीक है, नेशन से है। तो जब हम राज्य के प्रमुख की बात करेंगे तो हम दो तरीके से समझते हैं। एक हम बोलते हैं डी फैक्टो, डी फैक्टो यानी वास्तव में हमारे देश का प्रमुख कौन है। <clears throat> तो वास्तविक में या वास्तव में, है ना, वास्तव में देश का प्रमुख कौन है, देश का, देश का प्रमुख, ठीक है। यानी इसे हम दूसरे शब्दों में क्या बोलते हैं? Real head of the nation. क्या बोलते हैं? Real head of the nation, ये बोलते हैं। ग्रेट। दूसरा शब्द है डीज्योर, वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा शब्द है डीज्योर, और डीज्योर का मतलब होता है नॉमिनल। नॉमिनल को हिंदी में हम बोलते हैं नाम मात्र का। क्या बोलते हैं? नाम मात्र का। वेरी इंपॉर्टेंट। तो नाम मात्र का हमारे देश का मुखिया कौन है और रियल मुखिया कौन है, है ना। देश का मुखिया हमने दो तरीके से समझते हैं। एक तरीके से हम समझते हैं कि वास्तविक में, वास्तव में आखिर देश का मुखिया है कौन। दूसरा यानी ज्यादा शक्तियां किसके पास हैं। और दूसरा हम बोलते हैं डीज्योर यानी नाम मात्र का, यानी नॉमिनल। तो इस तरीके से देश का मुखिया कौन है। तो जब हम दोनों स्थिति को कंपेयर करते हैं तो हम देखते हैं कि डीज्योर यानी नाम मात्र के जो मुखिया हैं वो हमारे राष्ट्र, हमारा जो पद होता है राष्ट्रपति का, वो होता है। और जब भी आप अंतर्राष्ट्रीय पटल पे जाते हो, हमारे देश का कोई भी रिप्रेजेंटेटिव अंतर्राष्ट्रीय पटल पे जाता है तो बोला जाता है कि ये रिपब्लिकन ऑफ इंडिया से आए हैं या रिपब्लिक ऑफ इंडिया से आए हैं। रिपब्लिक ऑफ इंडिया का मतलब है कि ये हमारी पहचान है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे हमारी पहचान है, राष्ट्रीय स्तर पे हमारी पहचान है कि हमारे देश का जो मुखिया है वो निर्वाचित होके आता है। हमारे देश का जो मुखिया है वो हेरिडेटरी नहीं है, वंशानुगत नहीं आ रहा है, बल्कि देश का मुखिया कैसा है, निर्वाचित होके आ रहा है।
वहीं पे हम रियल हेड की बात करते हैं तो रियल हेड कौन है हमारे देश के? प्रधानमंत्री, है ना। देश का प्रधानमंत्री वो रियल हेड है, उसके पास मंत्री परिषद है, पूरा पोर्टफोलियो है, है ना। सो याद रखना दोनों चीजें, दोनों में अंतर, डिफेक्टो और डिज्योर, डिफेक्टो और डिज्योर, ठीक है, ग्रेट। सेशन को शेयर नहीं किया गया अभी तक, है ना, सभी लोग सेशन को शेयर जरूर करेंगे। और ओके, यशस्वी त्रिवेदी, त्रिवेदी कह रहे हैं sir real prime minister and nominal president, great, बहुत शानदार। अब सुनना आगे की कहानी। सो हम क्या बात कर रहे हैं आज, हम इस पद के बारे में बात कर रहे हैं, यानी प्रेसिडेंट के बारे में बात कर रहे हैं। भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में इस संदर्भ में, यानी राष्ट्रपति के संदर्भ में कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं वो देखने का प्रयास करेंगे। सबसे पहला आर्टिकल, आर्टिकल नंबर 52। आपको पता है आर्टिकल नंबर 52 से ही हमारा यूनियन शुरू होता है। आर्टिकल 52 कहां पे है? संविधान के भाग 5 में। संविधान के भाग 5 में आर्टिकल, अ, 52 है और यहीं से शुरुआत होती है राष्ट्रपति की। सुनना क्या कहता है आर्टिकल 52 कहता है संविधान का कि there shall be the president of India, Bharat का एक राष्ट्रपति होगा, भारत का ये राष्ट्रपति होगा। इस तरीके का प्रश्न सीधा का सीधा PRELIM में पूछा जाएगा आपसे कि संविधान के किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, भारत में एक प्रेसिडेंट होगा, ये संविधान के किस अनुच्छेद में बात की गई है, सीधा सवाल आपसे पूछा जाएगा। तो आप बोलोगे गुरुजी संविधान के अनुच्छेद नंबर 32 में इसके बारे में बात की गई है। और यहां पे एक और महत्वपूर्ण बात है कि जब हम बात करते हैं राष्ट्रपति के बारे में तो हम उन्हें क्या बोलते हैं? फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया, है ना, देश का मुखिया है ना, देश का मुखिया, हेड ऑफ द स्टेट है। हमारे देश का मुखिया, हमारे देश का प्रमुख, जैसे हमारे परिवार का प्रमुख होते हैं हमारे घर में, है ना, उसी तरीके से हमारे देश को यदि एक परिवार मान लें तो इस परिवार का मुखिया है राष्ट्रपति, ठीक है, ग्रेट। सो यहां पे याद रखना कि आर्टिकल नंबर 52 क्या कहता है, राष्ट्रपति के बारे में बात करता है कि there shall be the president of India, very important. एक एक हम आर्टिकल को देखने की कोशिश करेंगे, एक एक आर्टिकल को समझने की कोशिश करेंगे। अब हम बात करेंगे आर्टिकल नंबर 53 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। आर्टिकल 53 क्या कहता है हमारे संविधान का? हमने ये बात तो बोल दी कि राष्ट्रपति होगा, सब कुछ अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं। अब राष्ट्रपति के बारे में आगे की बात है संविधान के अनुच्छेद नंबर 53 में, और ये यूपीएससी, यूपीएससी और UPPSC दोनों इससे संबंधित सवाल पूछ चुका है। सवाल पूछा जा रहा है कि आर्टिकल 53 क्या करता है, यह बताता है कि जो राष्ट्रपति है ना वो हमारे देश का एग्जीक्यूटिव हेड है, कार्यकारी अध्यक्ष है।
कार्यकारी अध्यक्ष है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब ये कार्यकारी अध्यक्ष का मतलब क्या होता है, यानी एग्जीक्यूटिव हेड का मतलब क्या होता है, है ना। ये एग्जीक्यूटिव हेड का मतलब क्या है? इसका तात्पर्य यह है कि कोई भी नियम या कानून बनता है केंद्र सरकार के द्वारा, राष्ट्रपति के नाम पे वो नियम और कानून बनेगा। कोई संसद एक्ट पारित करके लाती है तो वो किसके नाम पे इंप्लीमेंट होगा? राष्ट्रपति के नाम पे, क्योंकि अंतिम सिग्नेचर राष्ट्रपति के ही होने हैं। जब हम एग्जीक्यूशन की बात करते हैं, इसका तात्पर्य यह होता है कि हम नीतियों का किस तरीके से क्रियान्वयन कर रहे हैं। तो या तो राष्ट्रपति डायरेक्ट किसी भी कानून के क्रियान्वयन के लिए क्रियान्वयन कराएगा, या फिर उनके जो सबॉर्डिनेट हैं, यानी उनके जो अधीनस्थ कार्यालय हैं, उनके द्वारा कानून को इंप्लीमेंट कराया जाएगा। इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि राष्ट्रपति जो है वो कार्यकारी अध्यक्ष होता है। Please mention and note down, राष्ट्रपति क्या है? कार्यकारी अध्यक्ष है। इस बात को लिखना। और यह बात हमें पता कहां से चलती है? आप बोलोगे संविधान के अनुच्छेद नंबर तिरपन से। संविधान के अनुच्छेद नंबर तिरपन से यह बात पता चलती है। सो ये बातें हमें एक एक इस तरीके से याद रखना। आर्टिकल्स, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर कितने आर्टिकल्स याद रखना। देखो मैं आर्टिकल्स की एक क्लास आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूं अभी कुछ दिनों में। सो Article की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Article जिसमें होंगे, और उसके बाद जो वर्तमान की बात करें तो हम जो Article आपको स्पेशली इंफेसिस करके बता रहे हैं वो जरूर याद रखें। इससे सवाल पूछा गया है, फिर से सवाल पूछा जा सकता है, ये भी बात मान लो, है ना। और चैनल को जल्दी से, क्लास को जल्दी से शेयर कर लो फटाफट, जिसने अभी भी नहीं किया है। ये बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, जल्दी से कर लो फटाफट, है ना, थोड़ा सा हमारा भी मोटिवेशन बनेगा। सो Article नंबर 53 की बात हुई, इसमें क्या बोला है? संघ की कार्यकारी शक्तियों के बारे में उल्लेख किया है। All the executive power of the president are exercised either directly or indirectly through the officer or subordinate to him. यानी राष्ट्रपति या राष्ट्रपति के सबॉर्डिनेट जो ऑफिसर्स हैं उन्हीं के अंतर्गत या उन्हीं के द्वारा नीतियों का क्रियान्वयन कराया जाएगा। उसमें हेड कौन होगा? राष्ट्रपति होगा। याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में सवाल पूछा गया, हम इस बात को याद रखेंगे। आते हैं हम एक एक करके, है ना, इत्मीनान से, बहुत शिद्दत से हम चर्चा करते हैं। हम बात करते हैं संविधान के अनुच्छेद नंबर 54 की। संविधान के अनुच्छेद नंबर 54 की बात करते हैं। संविधान के अनुच्छेद नंबर 54 क्या कहता है? सवाल यहां से भी पूछा गया। देखो प्रेसिडेंट से सवालें, प्रेसिडेंट से जो क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं वो मैच द फॉलोइंग से भी सवाल बनाए जा सकते हैं। यानी वो Article 52 दे दे, 53 दे दे और 54 दे दे और 55 दे दे और उनसे बोले कि इसमें क्या है, इसमें क्या है, इसमें क्या है, इस तरीके से ऐसे वो मैचिंग कराने के लिए बोल दे और एक दूसरे को एक दूसरे के Article के कंटेंट को सफल कर दे, यानी एक दूसरे से परिवर्तित कर दे और फिर आपको मैच द फॉलोइंग कहा जाए। तो ऐसी स्थिति में जब तक हमें यह नहीं पता होगा तब तक हम काम गड़बड़ कर देंगे। बहुत सारे बच्चा पार्टी जो है Article नंबर 52 और 53 में कंफ्यूज है। Article नंबर 52 में है राष्ट्रपति होना चाहिए, भारत का एक राष्ट्रपति होगा, है ना, भारत का there shall be the president of India. ये बात Article 52 में कही। लेकिन जब हम उसकी एग्जीक्यूटिव पावर की बात करते हैं, कार्यकारी शक्ति की बात करते हैं, तो यह संविधान के अनुच्छेद नंबर तिरपन में है। ठीक है, सो दोनों को बिल्कुल अलग तरीके से आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं संविधान के Article नंबर 54 की। अब Article नंबर 54 क्या कहता है हमारे संविधान में, देखते हैं। Article नंबर 54 कह रहा है कि the president is elected by electoral college, very important. So संविधान का अनुच्छेद नंबर 52 क्या कहता है, ये इलेक्टोरल कॉलेज यानी हिंदी में जिसे हम लोग बोलते हैं निर्वाचक मंडल के बारे में बात कर रहा है। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल से सवाल UPSC ने भी पूछा है, UPPCS ने भी पूछा है। राष्ट्रपति से संबंधित हर एक Article बहुत महत्वपूर्ण है। राष्ट्रपति से संबंधित हर एक Article बहुत महत्वपूर्ण है। सवाल पूछ रहा है कि राष्ट्रपति को कौन निर्वाचित करता है, राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल कौन है, राष्ट्रपति का जब निर्वाचन होता है तो कौन इन्हें वोट देता है, ये बात हमें बताना है। ग्रेट, बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं। सुनो, सो यहां पे एक बात लिखो, लिखो सिंपल सी, यहां लिखो राष्ट्रपति, राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल, निर्वाचक मंडल कौन कौन है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। तो सबसे पहले आप लिखो, पहली बात लिखोगे इसमें कि देखो सभी निर्वाचित, यहां पे सभी लिखो, सभी निर्वाचित, यानी पहली बात तो हमारा कंडीशन यही है कि राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को जो लोग चुनेंगे वो कौन होंगे, सभी के सभी निर्वाचित होंगे, सभी निर्वाचित सदस्य। अब ये सदस्य कहां कहां से होंगे ये हमें देखना है, ठीक है। सभी निर्वाचित सदस्य होंगे यानी इलेक्टेड मेंबर है, ये कहां कहां के इलेक्टेड मेंबर होंगे ये हमें देखना है, इलेक्टेड, इलेक्टेड मेंबर्स। पहला लिखेंगे लोकसभा के सभी इलेक्टेड मेंबर, वेरी इंपॉर्टेंट। आज की मैं वर्तमान की स्थिति बात करूं तो देखो एक समय ऐसा था कि जहां पे लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट किया जाता था। वर्तमान में यह व्यवस्था नहीं है। संविधान के जब हम अनुच्छेद नंबर 104 को देखते हैं, सॉरी संविधान के संशोधन नंबर हम 104 को देखते हैं, तो उसमें क्या कर दिया, इसको हटा दिया। जो हम एंग्लो इंडियन का निर्वाचन कर रहे थे उसके प्रावधान को अब हटा दिया गया है। तो अब लोकसभा में जितने भी लोग हैं वो सब कैसे हैं, निर्वाचित हैं। याद रखना, लोकसभा में जितने भी लोग जाते हैं अब क्या है, वो निर्वाचित जाते हैं। प्लीज नोट डाउन, ठीक है, निर्वाचित हो गए, ग्रेट। अब तो लोकसभा के सभी सदस्य कैसे, इलेक्टेड मेंबर्स, निर्वाचित सदस्य। राज्यसभा के सभी इलेक्टेड मेंबर, यानी राज्यसभा के जो नॉमिनेटेड मेंबर हैं, है ना, जो 12 नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं, उनको राष्ट्रपति के चुनाव में वोट देने का अधिकार नहीं है, उनको राष्ट्रपति के चुनाव में वोट देने का अधिकार नहीं है। प्लीज वेरी इंपॉर्टेंट।
Article 52। उसके बाद क्या है? Member of legislative assembly, member of legislative assembly, member of legislative assembly. अब देखो फिर से मैं बात बोल रहा हूं कि यहां पे क्या बात बोली, लेजिस्लेटिव असेंबली की बात हो रही है, सभी निर्वाचित सदस्य, सभी इलेक्टेड मेंबर है, निर्वाचित सदस्य कहां के, लेजिस्लेटिव असेंबली। यहां नोट करने वाली बात यह है, यहां नोट करने वाली बात यहां पे यह है कि लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी विधान परिषद के सदस्य शामिल नहीं होते हैं। लिख लो, एग्जाम में पूछा जा सकता है। वो पूछा क्यों जाएगा? क्योंकि यूपी में विधानसभा है, विधानसभा के साथ विधान परिषद भी है। तो आप लिखो कि विधान परिषद, नोट बना के अलग से, विधान परिषद के सदस्य, विधान परिषद के सदस्य, विधान परिषद के सदस्य जो है शामिल नहीं होते हैं, विधान परिषद के, लेकिन विधानसभा के होते हैं, शामिल नहीं होते हैं। ठीक है, किसमें? राष्ट्रपति के निर्वाचन में। पहली बात। दूसरी बात, दिल्ली और पुदुचेरी, दिल, Delhi and Puducherry, Delhi and Puducherry, Delhi and Puducherry के सभी निर्वाचित सदस्य, याद रखना यहां पे भी बात है निर्वाचित सदस्य, हमने ऑलरेडी यहां पे लिख दिया। तो ये जो चार लोग हैं ये लोग मिलकर के राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। ग्रेट, हमने बात की, हमने बोला सभी elected member, elected member of, है ना, elected member of Lok Sabha, elected member of Rajya Sabha, state assembly के इलेक्टेड मेंबर और state assembly of Delhi and Puducherry, है ना। और ये जो प्रावधान है खासतौर पे दिल्ली एंड पुदुचेरी का, ये एग्जाम में कभी भी पूछा जा सकता है आपसे, क्योंकि ये शुरुआती संविधान में ये प्रावधान नहीं था, इसको हमने बाद में जोड़ा है, इसको हमने बाद में जोड़ा है। तो कब जोड़ा है? वेरी इंपॉर्टेंट, सत्तरवें संविधान संशोधन में। यह सवाल पूछा जा सकता है कि कौन से संविधान संशोधन के माध्यम से दिल्ली और पुदुचेरी की विधायिका के लिए या फिर विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के लिए राष्ट्रपति में, राष्ट्रपति के चुनाव में वोट देने का अधिकार मिला। आप बोलोगे गुरुजी, आप बोलो, आप बोलो गुरुजी कहां पे? आप बोलोगे ये हुआ सत्तरवें संविधान संशोधन में। कब हुआ सर सत्तरवां संविधान संशोधन? उन्नीस सौ बानवे में, 1992 में ये बात होती है, 1992 में ये बात होती है। ग्रेट, बहुत बढ़िया। सो देखो एक एक चीजें हमें समझते चलना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। अब यहां पे बात करेंगे Article नंबर 55 की हम बहुत संक्षिप्त में बात कर रहे हैं, क्योंकि PRELIM की बात करना है। जब हम मेंस के लिए बातें करेंगे आपसे थोड़ा विस्तार से करेंगे और डिटेल में करेंगे, लेकिन अभी हमारा उद्देश्य है 14 मई का। 14 मई को हमारा सिलेक्शन होना चाहिए, हमारे चेहरे लटके नहीं होना चाहिए, हम जोश से इस बात में भरे रहे कि अब मुझे मेंस की तैयारी करना है। ये चीज बहुत जरूरी है और वो तभी हो सकती है जब आज से आप तैयारी करोगे। 14 मई का जो दिन है वो इंतकाम का दिन है। उस दिन हमारा टेस्ट होगा, उस दिन हमारा एक साल बर्बाद हो रहा है या नहीं हो रहा है इसका फैसला होगा। उस दिन हम ये देखने जा रहे हैं कि हम PRELIM हमारा क्वालिफाई हो रहा है नहीं हो रहा है, हम मेंस देने जाएंगे या नहीं जाएंगे, इस बात का फैसला होगा। बहुत सारे लोगों की शादी ब्याह तक के फैसले हो जाएंगे इस अकेले रिजल्ट पे, क्योंकि बात तो सही है, है ना। घर वालों का भी ये रहता है कब तक पढ़ोगे, तो हमें भी जल्दी सिलेक्शन लेना है। तो मेरे प्यारे साथियों, मेरा सजेशन ही है कि क्यों ना इसी साल सिलेक्शन लिया जाए। जब आपके साथ पूरी exam drishti की टीम है तो क्यों ना इसी साल सिलेक्शन लिया जाए, ठीक है। तो अब बहुत लंबा समय नहीं गंवाना है, इसी बार सिलेक्शन लेना है। चलेंगे आगे। सो हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, Article नंबर 55 की। अब संविधान का Article नंबर 55 क्या कहता है, वेरी इंपॉर्टेंट। ये कहता है कि आखिर किस तरीके से राष्ट्रपति का चुनाव होगा, राष्ट्रपति का चुनाव क्या होगा, राष्ट्रपति के चुनाव का जो तरीका है, मैनर ऑफ द इलेक्शन है, वो इसके बारे में बात की गई। Manner of the election of president के बारे में बात की गई है। राष्ट्रपति के चुनाव का क्या तरीका होगा इसके बारे में कहां बात की गई, संविधान के अनुच्छेद नंबर 55 में, ठीक है, बहुत बढ़िया। अनुच्छेद नंबर 55 में ये बात की गई है, ग्रेट। और यहां पे बात की गई कि हमारे जो राष्ट्रपति होंगे वो कैसे होंगे, इनडायरेक्टली इलेक्टेड होंगे। इनडायरेक्टली इलेक्टेड, जो व्यक्ति ने प्रियम्बल पढ़ा होगा वो जान रहा है कि इलेक्टेड इनडायरेक्टली और डायरेक्टली इलेक्शन का मतलब क्या होता है। मैं फिर से बता देता हूं आपको, यदि एक तरफ मैं बोलूं डायरेक्ट इलेक्शन, डायरेक्ट इलेक्शन का मतलब है कि आप डायरेक्ट जा रहे हैं, है ना, और आप निर्वाचित कर रहे हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे जब लोकसभा का जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उसके लिए आप वोट देने जाते हो, है ना, अपने मनपसंद व्यक्ति को आप वोट देते हो। इसी तरीके से जब लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करते हैं यानी विधानसभा की, तो हम वहां पे क्या करते हैं, डायरेक्ट उसके लिए वोट देते हैं, है ना, किसके लिए, विधायक कैंडिडेट के लिए। इसके बाद जैसे हम ग्राम सभा की हम बात करते हैं प्रधान की, तो प्रधान को आप वोट देने जाते हो, है ना, कि किस व्यक्ति को प्रधान चुनोगे। यहां पे क्या कर रहे हो आप लोग, डायरेक्ट इलेक्शन कर रहे हो, आप डायरेक्ट निर्वाचित निर्वाचन कर रहे हो उन लोगों का जिसको आप चाहते हैं, है ना।
ठीक है, हम लोग क्या कर रहे हैं वहीं पे, हम जब इनडायरेक्ट इलेक्शन की बात करते हैं, इनडायरेक्ट यानी अप्रत्यक्ष लोकतंत्र या हिंदी में बोलूं तो परोक्ष लोकतंत्र, इनडायरेक्ट इलेक्शन की बात करते हैं। इसका मतलब होता है कि यहां पे हमारे द्वारा निर्वाचित जो लोग हैं, हमारे द्वारा जो निर्वाचित लोग हैं वो जाके वोट देते हैं, है ना। जैसे कि गुरुजी कैसे, अभी मैंने बताया कि राष्ट्रपति को कौन-कौन वोट देगा, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, यानी लोकसभा के जो मेंबर हैं जो कि चुन के गए हैं वो वोट देंगे। उन लोकसभा के सदस्यों को किसने चुना? हमने चुना, है ना, हमने चुना। तो हमने चुना किसके लिए? लोकसभा के सदस्यों के लिए। अब ये लोकसभा के सदस्य किसको चुन रहे हैं? राष्ट्रपति को चुन रहे हैं। इसका मतलब ये इलेक्शन कैसा हो गया? इनडायरेक्ट हो गया। इस लोकसभा के व्यक्ति को या जो सदस्य है इसको किसने अधिकार दिया कि तुम राष्ट्रपति को चुनो? हमने अधिकार दिया, क्योंकि हम क्या हैं, हम क्या हैं, हम वोटर हैं और ये हमारे क्या है, रिप्रेजेंटेटिव हैं। जब ये रिप्रेजेंटेटिव है तो ये हमारे बिहाफ पे ही तो वोट दे रहे हैं। यदि हम इनको चुन के नहीं पहुंचाते वहां पे तो जाहिर सी बात है वो वोट नहीं दे पाते। तो ये हमारे बिहाफ पे क्या कर रहे हैं, वोट दे रहे हैं वहां पे, किसके लिए? प्रेसिडेंट के इलेक्शन में। सो इनडायरेक्टली क्या है, ये क्या है, आप इनडायरेक्टली उनको इलेक्ट कर रहे हो एक तरीके से। सो, इनका कैसा इलेक्शन हो रहा है, प्लीज नोट डाउन, इनका कैसा इलेक्शन हो रहा है, इनडायरेक्ट चुनाव हो रहा है, अप्रत्यक्ष चुनाव हो रहा है। ग्रेट, चलो अच्छी बात है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, एक बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, इनका जो चुनाव होता है वो सीक्रेट बैलेट पेपर से होता है, गुप्त मतदान होता है। अब भाई साहब आपको लग रहा है तो क्या किसी का ओपन बैलेट पेपर से भी होता है? जी हाँ, जब हम राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव की बात करते हैं, यही मेन अंतर है। राष्ट्र राज्यसभा का चुनाव, राज्यसभा के सदस्यों का जो चुनाव होता है और राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में ये बहुत बड़ा अंतर होता है। हालांकि दोनों चुनाव का तरीका एक होता है, यानी वहां पे भी सिंगल ट्रांसफरेबल वोट यानी एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली से चुनाव होता है, यहां पे भी उसी प्रणाली से चुनाव होता है। चुनाव के मुख्यतः दो तरीके होते हैं, एक तो होता है एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली यानी सिंगल ट्रांसफरेबल वोट होता है, और दूसरा होता है first past the post system. First past the past system को हिंदी में बोलते हैं अग्रता ही विजेता, यानी जिसको जिसको सबसे ज्यादा वोट मिल रहे हैं वो विजेता है ना, चाहे वो कम वोट कितने ही कम क्यों ना हो, लेकिन जितने भी कैंडिडेट हैं उनसे ज्यादा होना चाहिए, जैसे लोकसभा में होता है, जैसे विधानसभा में होता है, जैसे कि हमारी ग्राम पंचायतों में होता है, है ना। सो उसे बोलते हैं first past the past system. उसे क्या बोलते हैं? First past the past system. क्या बोलते हैं? First past the past system, है ना, first past the past system, ठीक है, first past the past system, ठीक। लेकिन यहां पे क्या हो रहा है, सीक्रेट बैलेट से, सीक्रेट बैलेट से। मैंने आपको दो बातें बताई यहां पे कि राष्ट्रपति और सुनो लिख लो यहां पे सवाल, ये यही फंसाएगा, कहां आपसे फंसाएगा वो मुझे पता है, ठीक है, ये एग्जामिनर आपको कहां से फंसाएगा मुझे पता है। प्रेसिडेंट और जब वाइस प्रेसिडेंट की बात करते हैं, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट की बात करते हैं, तो यहां पे इन दोनों का जो चुनाव होता है वो कैसा हो रहा है, सीक्रेट बैलेट पेपर से, वेरी इंपॉर्टेंट। वहीं पे हम जब बात करेंगे राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव ये ओपन बैलेट से होता है। अपने पार्टी के लोग को ये बताना पड़ता है कि हम किसको वोट दे रहे हैं। इसमें बिप जाए जो है, बिप डिसाइड करता है, बिप देखता है कि आखिर किसको वोट दिया जा रहा है। तो यहां पे ओपन सिस्टम है, लेकिन यहां पे दोनों में क्या है, सीक्रेट बैलेट है। Very important, very important exam के दृष्टिकोण से। बहुत बढ़िया स्टार गर्ल, ठीक है। अब चलोगे आर्टिकल, अब नेक्स्ट बात करेंगे, है ना, ज्ञान की बातें हो रही हैं। हम आर्टिकल नंबर 55 की हम बात कर रहे हैं, इसमें आगे बात करेंगे। जैसे मैंने आपकी बोला, बोला आपको कि कौन सी प्रोसेस अपनाई जाएगी, इसमें अपनाई जाएगी system of proportional representation by the means of single transferable vote, एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली और आनुपातिक प्रतिनिधित्व, है ना। किस अनुपात में किसको वोट मिला है ये हम देखेंगे इसमें, और वोट ट्रांसफर होगा यदि आपका सब्सटांटिव वोटिंग नहीं है तो, है ना। तो इसमें प्रेफरेंसेस होंगी 1 2 3 4 5, आप प्रेफरेंसेस देंगे जितने भी कैंडिडेट होंगे उस हिसाब से फिर देखेंगे कि फर्स्ट प्रेफरेंस पे कौन है, सेकंड पे कौन है। यदि फर्स्ट, सेकंड या थर्ड वाला, थर्ड वाला व्यक्ति बहुत पीछे है तो उसके वोट सब में बढ़ जाएंगे, ट्रांसफर हो जाएंगे। फर्स्ट पोस्ट द जो है इसमें क्या होता है, सिंगल हस्तांतरण मत प्रणाली। खैर इतनी बात क्लियर हुई। नेक्स्ट हम बात करेंगे आर्टिकल नंबर 56, very important. Article number 56 की बात करें तो इसमें क्या बात लिखी है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, सीधा सीधा सवाल आपसे पूछा जाएगा। आर्टिकल नंबर 56 क्या कहता है संविधान का, यहां पे राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति के वेरी इंपॉर्टेंट, यहां पे क्या बात की जाए, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होगा, टर्म कितना होगा, इसके बारे में बात की जा रही है। राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होगा इसके बारे में यहां पे बात की जा रही है, ठीक है। राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होगा इसके बारे में बात की जा रही है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। राष्ट्रपति का कार्यकाल, अब बताओ तो राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होगा? सब बच्चे बच्चे को पता है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है, 5 साल होता है। राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना है, 5 वर्ष है। राष्ट्रपति का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है। अच्छी बात है। ये सवाल में लेकिन ये नहीं पूछा जाएगा, वो पूछा जाएगा कि कब से ये 5 साल काउंट होंगे, है ना।
सवाल ये पूछा जाएगा कि ये पांच साल कब से काउंट हो रहे हैं। सवाल ये पूछा जाएगा कि ये पांच साल कब से काउंट होंगे, ये सवाल पूछा जाएगा। वो सवाल ये नहीं पूछा जाएगा कि पांच साल होता है या नहीं। अब सवालों का लेवल बढ़ गया, अब थोड़े गंभीर हो जाओ। तो सवाल पूछा जाएगा कि ये पांच साल कब से काउंट होंगे, तो लिखो कि जब से इन्होंने ऑफिस में एंटर किया है, है ना, यानी जब से इन्होंने अपना पद ग्रहण किया है तब से, जिस दिन से इन्होंने अपना पद ग्रहण किया उसके पांच साल तक रहेंगे ये राष्ट्रपति। क्या इनको हटाया जा सकता है? यस, हटाया जा सकता है। क्या इनका पद खाली हो सकता है? यस, हो सकता है। किन किन परिस्थितियों में खाली हो सकता है उनके बारे में भी हम बात करेंगे आगे। सो, इनका कार्यकाल अभी समझना है कितना, पांच साल का होता है। अच्छा, अब बात आती है इनके रेजिग्नेशन को। क्या राष्ट्रपति, ये सवाल बहुत फेवरेट है UPPCS का, वो पूछेगा कि जो प्रेसिडेंट है, है ना, यानी जो राष्ट्रपति भाई साहब हैं या बहन जी हैं, है ना, कोई भी है राष्ट्रपति महामहिम, तो ये जो है अपना त्यागपत्र इनको यदि देना है तो किसको देंगे? तो आप सिंपल सी बात लिख लो, वाइस प्रेसिडेंट को। यदि प्रेसिडेंट को अपना त्यागपत्र देना है तो वाइस प्रेसिडेंट को देगा। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देगा मेरे भाइयों बहनों? राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देगा उपराष्ट्रपति को। और मान लो उपराष्ट्रपति का मन है त्यागपत्र देने का, तो किसको त्यागपत्र देंगे? आप बोलोगे राष्ट्रपति को। यानी यहां पे क्या चल रही है, मैं हमेशा लिखवाता हूं आपकी क्लास में, ये आपस की बात है। व्हाट डू मीन बाय आपस की बात? ये आपस में ही त्यागपत्र ले दे रहे हैं, आपस की बात। ये कैसी है? आपस की बात है। ये कैसी है? आपस की बात है। ठीक है, ये कैसी है? आपस की बात। इसी तरीके से याद रखना। देखो तो अब दो दो कंडीशन ऐसी होती है जहां पे आपस की बात होती है, तो लिखो आपस की बात यहां पे, और आपस की बात कहां पे होती है? आपस की बात दो जगह पे होती है। कहां कहां पे? एक तो होती है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के केस में, इसी तरीके से लिखना है, ठीक है। यहां पे लिखो त्याग पत्र, ठीक है, और यहां पे लिखो उपराष्ट्रपति। ये तीर दोनों तरफ बने हैं, और तीर दोनों तरफ बने होने का तात्पर्य क्या है कि एक दूसरे को, राष्ट्रपति को त्याग पत्र देना है तो उस उपराष्ट्रपति को देगा, उपराष्ट्रपति त्याग पत्र देना चाहते हैं तो राष्ट्रपति को देंगे। सेम कहानी किसके लिए है? सेम कहानी है लोकसभा के स्पीकर को।
लोकसभा का स्पीकर यदि त्याग पत्र देना चाहता है तो किसको देगा? आप बोलोगे deputy speaker of Lok Sabha, deputy speaker of Lok Sabha. और यदि डेप्यूटी स्पीकर ऑफ लोकसभा यानी लोकसभा, लोकसभा का उपाध्यक्ष जो है वो त्याग पत्र देना है, वो देना चाहता है तो किसको देगा? आप बोलोगे लोकसभा के अध्यक्ष को। किसको देगा? लोकसभा के अध्यक्ष को। वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ठीक है, चलो आगे चला जाए। ठीक है, एक बार शेयर कर लो यार, आप लोग शेयर नहीं कर रहे। ठीक है, कर दिया है सालू गुप्ता, ठीक है। विजय, ओके, विजय कह रहे हैं सर यदि वाइस प्रेसिडेंट का पद पहले से ही खाली हो तो वो किसको देगा? क्या वो किसको देगा? त्याग पत्र। ओके, तो किसको त्याग पत्र देगा? वेरी इंपॉर्टेंट। देखो यदि वाइस प्रेसिडेंट का पद पहले ही खाली है तो किसको देगा? वो चीफ जस्टिस को देगा। ठीक है, वो किसको देगा? चीफ जस्टिस को देगा। चीफ जस्टिस को, चीफ जस्टिस को त्याग पत्र देगा। वेरी इंपॉर्टेंट, किसको देगा? चीफ जस्टिस को त्याग पत्र देगा।
चलो इतनी बात हमारी क्लियर हुई। Next, the president can resign his office by writing under the his hand address to the vice president. ठीक है, ये बात हमने लिख दिया। चलो ग्रेट। संविधान का Article नंबर 57, संविधान का Article नंबर 57, संविधान का Article नंबर 57 क्या कहता है? This article mention about the re election of the president. अब सवाल उठता है, क्या राष्ट्रपति का राष्ट्रपति का पुनर्निर्वाचन हो सकता है? या मैं पूछूं कि राष्ट्रपति कितनी बार बन सकते हैं भारत में यदि आपको राष्ट्रपति बनना है तो? वेरी इंपॉर्टेंट। देखो यहां पे हम दो देशों का कंपैरिजन करते हैं। एक बात करते हैं अमेरिका की, ठीक है, अमेरिका की एक बात हम करते हैं अमेरिका की, और दूसरी हम बात करते हैं भारत की। दूसरी बात हम बात करते हैं भारत की। एक बात है अमेरिका की और दूसरी बात है किसकी? भारत की। अमेरिका की स्थिति आपको पता है कि यदि आपके अमेरिका में यदि कोई व्यक्ति राष्ट्रपति बन सकता है तो वो मैक्स टू मैक्स कितनी बार, मैक्सिमम दो बार बन सकता है। वहीं पे जब हम भारत की बात करते हैं तो यहां पे अनलिमिटेड टाइम बन सकता है, कितनी भी बार बन सकता है, है ना, कितनी भी बार, ठीक है, कितनी भी बार बन सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये लिख लो, कितनी भी बार, कितनी भी बार, बस क्या करना उसको चुनाव जीतना चाहिए। ग्रेट। सो कितनी भी बार बन सकता है यहां पे, लेकिन दो बार। अब अच्छा, मुझे कोई कमेंट करके बताएगा क्या राष्ट्रपति की मैक्सिमम कोई उम्र है? आप बोलोगे देखो सर, राष्ट्रपति बनने के लिए यह बात सही है कि हमें मिनिमम उम्र की जरूरत है कि उसकी उम्र, अभी हम आगे Article में बात करेंगे कि मिनिमम उम्र उनकी 35 साल होना चाहिए जो भी राष्ट्रपति का चुनाव लड़ रहा है, लेकिन मैक्सिमम उम्र की ऐसी कोई सीमा नहीं है। तो मैक्सिमम उम्र की कभी भी बात की जाए तो यहां पे कोई सीमा नहीं है। क्या 100 साल का व्यक्ति राष्ट्रपति बन सकता है? यस, बन सकता है। क्या 200 साल का व्यक्ति राष्ट्रपति बन सकता है? यस, बन सकता है। क्या 400 साल का व्यक्ति कोई राष्ट्रपति बन सकता है? यस, बन सकता है, है ना। तो कितने भी साल का हो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मिनिमम 35 साल तो चाहिए है, ठीक है। सो याद रखना, संविधान का अनुच्छेद नंबर 57 क्या कहता है कि भारत का राष्ट्रपति, कोई भी व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति कितनी भी बार बन सकता है। और ये बात हम संविधान के अनुच्छेद नंबर 57 से समझते हैं। यहां पे क्या बात की गई है? यहां पे री इलेक्शन की बात की गई है।
Great. So a person is eligible for re-election to the office of the president at any number of term. कितनी भी बार वो बन सकता है राष्ट्रपति, ठीक है, इतनी बात में किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब संविधान के अनुच्छेद नंबर 58 की बात करते हैं, नोट डाउन करेंगे संविधान का अनुच्छेद नंबर 58। This articles mentioned about the qualification of election as the president, for election as president, यानी कि राष्ट्रपति के रूप में चुनाव के लिए योग्यता के बारे में उल्लेख किया गया है। तो यानी क्वालिफिकेशंस की बात कहां पे की गई, प्लीज नोट डाउन। देखो भाई यहां पे तो बफरिंग नहीं हो रही है हमारे यहां से, तो बिल्कुल यस, बिल्कुल जिसान सर की क्लास होगी, यस जिसान सर की क्लास होगी आज, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। देखो स्थिति मैं बता तो रहा हूँ, अभी सभी लोगों की तबीयत खराब चल रही है, मेरी भी तबीयत थोड़ी सी खराब है, बट देखते हैं जल्दी सही हो जाए, ठीक है। सो Article नंबर 58 में प्रेसिडेंट की क्वालिफिकेशन की चर्चा, यस यशस्वी त्रिवेदी जी, ठीक है, ग्रेट, सुभाष कुमार जी, ओके, चलो आगे चलते हैं, ठीक है। सो Article 53, अब बात की जाएगी क्या क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए यदि किसी व्यक्ति को, मान लो आपका मन करता है, कभी आपका दिल करता है कि मैं भी राष्ट्रपति का चुनाव क्यों ना लड़ लूं, है ना, ऐसा हो सकता है। आपके दिमाग में भी आएगा कि मैं क्यों राष्ट्रपति का चुनाव ना लड़ लूं, आप भी, आपका भी मन करेगा चुनाव लड़ने का। तो क्वालिफिकेशन पता होना चाहिए कि कौन कौन सी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए आपके अंदर, ठीक है। सो जो व्यक्ति राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना चाहता है उसके पास इतनी सारी क्वालिफिकेशन होना चाहिए, खासतौर पर एक एक करके देखते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। पहली बात तो वो भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत का नागरिक। अब यहां पे बड़ी कंडीशन है, ठीक है, कि भारत का नागरिक होना चाहिए तो आपसे वो प्रश्न पूछेगा कि भारत का जन्म से नागरिक होना चाहिए, यानी बाय बर्थ वो भारत का होना चाहिए। तो यहां पे फिर से हम कंपेयर करते हैं, ठीक है, हम बात करते हैं अमेरिका की, यूएसए की, और यहां पे हम बात करते हैं भारत की। अमेरिका में यह बात सही है कि यदि भारत का राष्ट्र, सॉरी, अमेरिका का राष्ट्रपति बनना है, अमेरिका की यह बात सही है कि यदि अमेरिका में राष्ट्रपति बनना है तो अमेरिका का नागरिक होना जरूरी है, अमेरिका का नागरिक होना जरूरी है, और वो भी कैसे, जन्म से, यानी बाय बर्थ आप वहां पे आप जन्मे हो, बाय बर्थ आप वहां के नागरिक हो।
ठीक है, आपको बाय बर्थ वहां का नागरिक होना जरूरी है, लेकिन भारत में जन्म से जरूरी नहीं कि आप जन्म से वहां के नागरिक हो तो ही राष्ट्रपति बन सकते हो। आपने नागरिकता ले ली, भारत के हो गए, तो अब आप राष्ट्रपति बन सकते हो। ठीक है, एक क्वालिफिकेशन। तो याद रखना, भारत की कंडीशन में जन्म से वाला क्लॉज नहीं है, ये आपसे गलत करवाएगा एग्जाम में। ये प्रश्न अक्सर पूछा जाता है कि यदि भारत का राष्ट्रपति बनना है तो क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तो उसमें लिख देगा कि भारत में भारत का नागरिक जन्म जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए, तो तुरंत वो स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि भारत में वो जन्म से नागरिक होना चाहिए। ठीक है, बस वो भारत का नागरिक होना चाहिए, ये बात याद रखना है। ठीक है, ये कह रहे हैं कि सर डीएम एसडीएम राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं क्या? बिल्कुल लड़ लीजिए, क्या दिक्कत है, त्याग पत्र दे देना अपना, फिर चुनाव लड़ लेना। देखो जिसान सर भी क्लास में आ गए हैं, ग्रेट। चलो सो अब देखो, भारत का नागरिक होना चाहिए, उसे जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरी बात, should have completed 35 year of age. ठीक है, स्टार गर्ल याद रखना, भारत में ऐसा नहीं है, भारत में यदि राष्ट्रपति बनना है तो भारत का राष्ट्रपति होना जरूरी है, जन्म से राष्ट्रपति होना जरूरी, मतलब भारत में यदि आपको राष्ट्रपति बनना है तो भारत में आपका भारत में नागरिक होना जरूरी है। अब वो किस तरीके से नागरिकता ली इसमें बात नहीं की गई है, है ना। हमने बात की है नागरिकता के बारे में, पांच तरीके से नागरिकता मिलती है। नागरिकता वाला चैप्टर आप फिर से पढ़ सकते हो। हमने बोला पांच तरीके से, ब्रांड हमने टेक्निक आपको एक ट्रिक बताई थी, ठीक है, तो उसके माध्यम से नागरिकता हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा है भारत के नागरिक होना चाहिए, लेकिन ये यहाँ नहीं लिखा है कि भारत का जन्म से नागरिक होना चाहिए, ऐसा नहीं है। अमेरिका के केस में, अमेरिका में यदि राष्ट्रपति बनना है तो भारत अमेरिका में आप जन्म से नागरिक हो, बचपन से ही नागरिक हो। ग्रेट, ये बात हो गई। चलेंगे, मिनिमम उम्र कितनी होना चाहिए? देखो यहाँ पे याद रखना मिनिमम उम्र है, should have completed 35 year of age, should not hold any office of profit, लाभ का कार्यालय, लाभ का पद ये धारण ना किए हो। Should be qualified, very very important. यहां पे बहुत सारा बच्चा पार्टी टेंशन ले लेता है। ये जो क्लॉज है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें बोला गया कि भारत का नागरिक होना चाहिए, ये बात ठीक है। 35 साल उम्र होना चाहिए, ये बात ठीक है। उसके बाद एक महत्वपूर्ण इनकी क्या है क्वालिफिकेशन है चुनाव लड़ने के लिए, कि उस व्यक्ति को लोकसभा, सुनो अच्छे से, लोकसभा के चुनाव में निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए, या फिर मैं बोलूं कि should be qualified for election as a member of Lok Sabha, है ना। यदि वो लोकसभा के चुनाव में खड़ा होना चाहे तो खड़ा हो सके, वो योग्यता उसके पास होना चाहिए। अब यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पे क्या बात बोली कि लोकसभा में चुनाव लड़ने लायक योग्यता होना चाहिए। यहां पे ये नहीं बोला कि लोकसभा का सदस्य होना चाहिए वो, वेरी इंपॉर्टेंट, यहां महत्वपूर्ण बात है, यहां पे बोला है कि लोकसभा में इलेक्ट होने की उसकी क्या होना चाहिए, योग्यता होना चाहिए, should be qualified for election as a member of Lok Sabha. ठीक है, जब यही बात हम करेंगे किसके बारे में, वाइस प्रेसिडेंट के बारे में, तो वाइस प्रेसिडेंट की कंडीशन में ये हो जाएगा वो राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो वाइस प्रेसिडेंट यानी उपराष्ट्रपति के केस में जब हम पढ़ाएंगे आगे तो बताएंगे। सो, यहां पे हमारी बात होगी should be qualified for election as a member of Lok Sabha, very important. ये तो हमने क्वालिफिकेशन की बात की। जब क्वालिफिकेशन से संबंधित कोई भी सवाल उठेगा अब कौन डिसाइड करेगा? सो, यदि डिस्प्यूट है खासतौर पे इलेक्शन से संबंधित, किन किन के इलेक्शन से संबंधित, याद रखना कोई भी प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति और वाइस प्रेसिडेंट यानी उपराष्ट्रपति, इन दोनों के चुनाव से संबंधित कोई भी डिस्प्यूट है तो इसको कौन सुलझाएगा? सुप्रीम कोर्ट सुलझाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट। यदि प्रेसिडेंट के चुनाव से संबंधित कोई डिस्प्यूट है या वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव से संबंधित कोई डिस्प्यूट है तो संविधान का अनुच्छेद नंबर इकहत्तर कहता है, वेरी इंपॉर्टेंट, आर्टिकल नंबर इकहत्तर कहता है कि इसको कौन सुलझाएगा? आप बोलोगे सुप्रीम कोर्ट सुलझाएगा। सुप्रीम कोर्ट सुलझाएगा और सुप्रीम कोर्ट का ही निर्णय अंतिम होगा, है ना, ये फाइनल डिसीजन होगा सुप्रीम कोर्ट ने जो भी बात बोली। जितने भी नए भाई बहन हुए सभी के सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके क्लास को क्या कर लेंगे, क्लास को लाइक कर सकते हैं, चाहो तो मन करे, लेकिन चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। ठीक है, क्लास चलती है हमारी छह बजे से नौ बजे तक। ठीक है, चलो आगे बात करें। तो ये हमने क्वालिफिकेशंस के लेकर के बात की। अभी और बात है, अब ऐसे नहीं कि आप आए उठे और चुनाव में आ गए, ऐसा नहीं होगा, है ना, कुछ तो और चीजें मांगी जाएंगी। पहली बात तो आपसे जमानत राशि मांगी जाएगी। जब आप चुनाव में जाओगे, चुनाव लड़ने का प्लानिंग करोगे, तो आपसे बोला जाएगा कि अब आपको नॉमिनेशन करना है। नॉमिनेशन यानी आपको नामांकन करना है, और नामांकन करने समय आपको क्या करना पड़ेगा, जमानत राशि जमा करनी होगी, जिसे हम बोलते हैं सिक्योरिटी डिपॉजिट। सिक्योरिटी डिपॉजिट कितनी होती है, याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पंद्रह हजार रुपए की सिक्योरिटी डिपॉजिट रखनी होगी आपको। अब सवाल उठता है कि ये सिक्योरिटी डिपॉजिट किसके पास रखी जाएगी, है ना। सो उसमें ऑप्शन रहेगा आपको कि निर्वाचन आयोग के पास, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट बात को याद रखना, जो राष्ट्रपति जब चुनाव लड़ेगा उसकी जो जमानत राशि है वो किसके पास होगी, आरबीआई के पास रखी जाएगी। ठीक है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है ना, किसके पास, आरबीआई के पास। ठीक है, ये आरबीआई के पास रहेगी। अब आपके दिमाग में आएगा, किसी के भी दिमाग में आ सकता है कि मेरे पास पंद्रह हजार रुपए हो गए हैं, चलो मैं चुनाव लड़ता हूं, पंद्रह हजार तो कोई भी दे सकता है, आप भी दे सकते हो ना, ठीक है, ठीक है। तो बोलोगे सर पंद्रह हजार दे सकते हैं, लेकिन अब इसके बाद की जो कंडीशन है ना उसमें आपका निकल जाएगा पसीना, क्योंकि वो है कठिन। नॉमिनेशन के लिए जरूरी है a candidate for election to be office of president must have subscribed by at least 50 elector and 50 uh, proposer as elector. इसका मतलब क्या है गुरुजी, जब आप चुनाव में जाओगे आपने पंद्रह हजार रुपए जमा कर दिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा ये बताओ कि तुम्हें कोई तुम्हें कोई प्रपोज करने वाला है? प्रपोज करने वाला का वो ये मतलब नहीं है कि कोई आपको जाके फूल दे के प्रपोज कर दे, जी नहीं। इसका मतलब है कि कितने लोग आपको प्रस्ताव दे रहे हैं कि आप जो है प्रस्ताव है ना, प्रस्ताव दे रहे हैं कि आप राष्ट्र बनी राष्ट्रपति बनो। तो ऐसे पचास लोगों की जरूरत है, है ना, पचास लोगों की, जो इस बात का प्रस्ताव दें, इस बात पे हामी रखें कि ठीक है आप राष्ट्रपति के चुनाव में लड़ लो। अब लेकिन महत्वपूर्ण बात होती है ये पचास लोग कौन है, है ना, ये पचास लोग कौन है? आपको दिमाग में आएगा अरे भैया हमारे यहाँ पचास लोग कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, हम सबको पचास पचास रुपए का पौआ पिलाएंगे, पचास लोग आ जाएंगे। सो भाई साहब ये पौआ पीने वाले लोग नहीं हैं, तो हो सकते हैं इनमें पौआ पीने वाले लोग, लेकिन वो बड़े लोग हैं। कौन, क्यों? क्योंकि जो इसमें जो पचास प्रस्तावक चाहिए वो वही लोग चाहिए जो वोट देंगे। अब वोट कौन देंगे आप समझ गए होंगे, या तो लोकसभा का निर्वाचित सदस्य, या तो राज्यसभा का निर्वाचित सदस्य, या विधानसभा का निर्वाचित सदस्य, या दिल्ली और पुदुचेरी के निर्वाचित सदस्य, ये लोग चाहिए। इन लोगों में से पचास लोग चाहिए, यहां पे हो जाएगी टेंशन, ठीक है। सो पचास हमें चाहिए प्रपोजर और पचास और चाहिए क्या, सेकेंडर। सो पचास हमें कैसे चाहिए, हमें वेरी इंपॉर्टेंट, हमें कैसे चाहिए, प्रस्तावक के तौर पे चाहिए और पचास सेकेंडर के तौर पे चाहिए, ठीक है। सो ये दोनों बातें याद रखना, ठीक, ग्रेट। अब अब ऐसी स्थिति है, मान लो आप चुनाव हार गए, ठीक है, जीत गए तो कोई दिक्कत नहीं, यदि चुनाव हार गए और चुनाव हारने के बाद या नहीं भी हारे तो यदि आपकी स्थिति ऐसी होती कि आपके वोट वन सिक्स जितने टोटल वोट पड़े हैं उससे यदि एक बटे छह भाग से कम वोट मिले आपको, जितने वोट पड़े वैलिड वोट है ना, जितने वैलिड वोट पड़े, वैलिड वोट, जितने वैलिड वोट वैध मतों का यदि आप एक बटे छह भाग से कम वोट लाते हो तो आपने जो पंद्रह हजार रुपए जमा किए थे वो आपके वापस नहीं मिलेंगे, वो वापस नहीं मिलेंगे, ठीक है, वो वापस नहीं मिलेंगे।
ग्रेट। तो इनकी क्या हो जाएगी, सिक्योरिटी जब्त हो जाएगी। हम बोलते हैं डिपॉजिट क्या हो गया, उनका जब्त हो गया, जिसे हम लोग ठेठ भाषा बोलते हैं जमानत जब्त हो गई, ठीक है। उसके पास इतने वोट भी नहीं आए कि जमानत जब्त हो गई, वेरी इंपॉर्टेंट। अब हम Article नंबर 59 की बात करते हैं। Article नंबर 59 कहता है कि condition of office of president, राष्ट्रपति के कार्यकाल के लिए क्या-क्या शर्तें होना चाहिए, क्या-क्या शर्तें हैं। राष्ट्रपति के कार्यकाल की शर्तों की बात करें तो पहली बात तो president of India shall not have member of any house, सदन के या फिर लोकसभा या राज्यसभा या विधानसभा किसी भी सदन का वो सदस्य नहीं होना चाहिए, ठीक है, किसी भी सदन का वो सदस्य नहीं होना चाहिए, ये बात बोली। उसे लाभ के पद का धारण नहीं करना है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद इनको बहुत सारी सुविधाएं मिलेंगी, फ्री ट्रेवल, मोबाइल फोन, मतलब फोन का अलाउंसेस, बहुत सारी चीजें मिलेंगी, मिलेंगी तो बहुत सारी, ठीक है। यस, 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक, यस अनुमोदक, ठीक है, ग्रेट। सब कुछ नहीं मिलेगा। जिस जो इन्हें एक आधिकारिक भवन मिलता है रहने के लिए, उसे क्या बोला जाता है, राष्ट्रपति भवन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, राष्ट्रपति भवन। इनको फ्री रेजिस्टेंस तो मिल रहा है, मेडिसिन की फैसिलिटी, मेडिकेयर, पेंशन मिलेगी। किसके लिए, यदि मान लो इन द केस ऑफ, मान लो प्रेसिडेंट कोई एक्स पर्सन था, उसकी वाइफ है अभी, है ना, तो ये इनके लिए इनके स्पाउस को भी पेंशन मिलेगी, यानी इनकी पत्नी को पेंशन मिलेगी, ठीक है, इनके मरने के बाद भी। सो ये बात हो गई। सेवा सेवानिवृत्ति के बाद भी पेंशन मिलेगी, ये सब भी बात यहाँ पे हो गई, ठीक है। अब Article नंबर 60 की बात की जाए, इसमें हमने बात की शपथ के बारे में, और Article नंबर 60 के बाद में हम बातें करेंगे कल आगे, ठीक है। सो आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, ठीक है, और उसके बाद हम लोग कल करेंगे। लेकिन आप लोगों के लिए विशेष सूचना है, हमारा दिशा बैच चल रहा है और दिशा बैच पे अभी दो दिन के लिए डिस्काउंट आया है। दिशा बैच पर दो दिन के लिए डिस्काउंट है, रिपब्लिक डे डिस्काउंट। आप चाहें तो बैच को एनरोल कर सकते हैं। बैच की फीस नॉर्मल समय पे आपकी 6,999 हो रही है, वर्तमान में जो वो फीस है वो 4,999 है। यदि आप इस संदर्भ में कोई भी बात करना चाह रहे हैं, क्या है कोर्स, क्या है कुछ कुछ जो भी चीज़ है, तो आप एक तो exam drishti का App डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से जाकर, या डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, या फिर हमारे नंबर पे यानी seven zero triple one two seven two two six पर कॉल कर लीजिए। सारी फैकल्टी शानदार तरीके से आप लोगों के लिए क्रैश कोर्स लेके आई, इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगा, सी सेट का कोर्स भी मिलेगा और ये सब भी, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। उम्मीद है कि आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही होंगी। धन्यवाद।